उससे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम
ने बोला गद्दी
हाँ वो
बन सकता है।
नशीन के साथ चुनाव लड़ना
उनके एजेंडा पे इलेक्शन नहीं लड़ा गया था।
धर्म अफीम
जायज़ है।
कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बना था, उस पर लड़े थे
कहने वालों का
ना ना, अब
वो।
इस्लामिक
अब तो एक सेकंड
गद्दी नशीन का
धर्म गुरु के साथ
रुकिए रुकिए रुकिए
एजेंडा नहीं
कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बन
रुकिए।
चलने देंगे हम।
ना Sudhanshu's responses must and then Dushyant Nagar's responses must on this.
सकता है और हिंदू धर्म को इरेडिकेशन का प्लान बन सकता है।
Okay, hold on. Sudhanshu Trivedi, गद्दे नशीन के साथ गठबंधन ठीक है, लेकिन बाद में तिलांजलि दे देंगे।
देखिए, बिल्कुल
चुनाव में मंदिर मंदिर
कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत था
वही
राम राम ठीक
गठबंधन।
तो मैं कह रहा हूँ, देखिए
है, लेकिन बाद में नहीं पूछेंगे।
उनके इंस्ट्रक्शंस को हम नहीं फॉलो करेंगे।
जवाब एक सेकेंड,
ना उनके हिसाब से लॉ
देखिए,
जो हुआ वो हुआ।
बनेगा और ना उनका डर दिखाया किसी को कि
एक मज़ेदार बात बताएँ।
एक सेकेंड, अभी अभी आपने अभी
गद्दा नशीन कि गद्दी नशीन का
अरे
आपने देखिए कई बार बातों बातों में सच्चाई निकल जाती है।
श्राप होने जा रहा है। जैसा ये दिखा रहे हैं कि सारे धर्मगुरु अलग हो, हो गए तो हो गए।
Okay viewers viewers, a big thing had happened on our पार, बहुत बड़ी बात हुई है। Sudhanshu Trivedi respond to this. अब बचा क्या है बचाने को, ढका क्या है ढकाने को, कहानी खोल दी पूरी।
देखिए देखिए बहुत, अरे भाई इनको पता नहीं, ध्यान नहीं है मान्यवर, अब आप शांत रहें तो जवाब देता हूँ। आपने आपके मुँह से क्या निकल गया कि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम इस्लामिक मौलाना के साथ हो सकता है, है? यही तो आपने बोला ना। और किसका हो सकता है?
कोई भी पार्टी आएगी, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनेगा, जनता के सामने जाके कॉमन मिनिमम प्रोग्राम दिखाया जाता है।
जो कहता मैं नास्तिक हूँ, मैं सारे दर्शकों से कहता हूँ जाके चेक कर ले, इस्लाम के अनुसार अगर कोई कहे कि मैं भगवान को नहीं मानता तो वो शिर्क है, वो शिर्क है भाई।
आपकी तरह हिंदू राष्ट्र बना करके कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बदल रहे हम। हाँ, आप तो आप तो कॉन्स्टिट्यूशन बदल रहे हैं,
और आज तक दुनिया में पहली कम्युनिस्ट पार्टी होगी जिसने धर्मगुरु के साथ ये किया। जबकि मैं एक और ईमानदारी से बात बता दूँ, मैं पुनः कह रहा हूँ भाई, विवेक जी को इन डिबेटों में आने से परहेज करना चाहिए। फिर भी आप आ गए हैं तो आपकी पार्टियाँ तो वो हैं, कम्युनिस्ट पार्टियों ने तो दुनिया के तमाम देशों में मस्जिदों को तोप लगा के उड़ाया है, बाकायदा डिस्ट्रॉय कर दिया है, और आप उनके खिलाफ कुछ नहीं बोलते, मगर आप अपने लिए पीरजादा अब्बास सिद्दीकी की पार्टी से गठबंधन करते हैं।
किसी ने नहीं उड़ाया है। ये मिसकंसेप्शन है आपका, इस मिसकंसेप्शन में मत रहा करिए आप।
अच्छा पूछिए, ये सुनिए, अरे ये बताइए, आप लोग रोजा अफ्तार में जाते थे कि नहीं?
भाई इलेक्शन कमीशन ने अगर किसी पार्टी को अलाउ किया है तो वो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत किया है।
अरे सुनिए, रोजा अफ्तार में जाते थे कि नहीं?
ठीक है दुष्यंत नागर, नहीं नहीं देखिए देखिए अब अब विवेक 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 जी, अब ये अब आपको काफी देर हो गई अपनी बात को रखते हुए, मैं दुष्यंत नागर के पास आता हूं।
अरे बताइए, रोजा अफ्तार में जाते थे कि नहीं? दिया जलने पे तो बहुत दिल में दर्द है विवेक जी। अरे दिया जलने में तो इनके दिल में आता कहीं दीप जले कहीं दिल। सुनिए, दीप जलने में तो इनके दिल में आता कहीं दीप जले कहीं दिल, पर मंजिल है क्या?
जी जी
जहाँ पे इफ्तार हो वो तेरी मंजिल। पूछिए भाई, अगर धार्मिक कार्यक्रमों से परहेज रखते तो इफ्तार कहा जाते थे भाई
अरे भाई,
दुष्यंत नागर जी, क्या आपको लगता है कि यहाँ पे
कांग्रेस ये कम्युनिस्ट पार्टी के नेता?
अरे इफ्तार में तो भाई कम से कम
मंजिलों की बात हो रही है? अब ऑडियो डाउन, अब ऑडियो डाउन करिए। ये साहब विवेक जी लगातार बोल रहे हैं। दुष्यंत नागर जी, मंजिलों की बात हो रही है, लेकिन आचार्य प्रमोद कृष्णम कह रहे हैं कि कांग्रेस के कुछ नेताओं को हिंदू शब्द से नफरत है, कुछ नेताओं को भगवान नाम से भी नफरत है, और आचार्य प्रमोद कृष्णम उल जरूल व्यक्ति हैं।
नहीं, मैं <clears throat> आपके सारी बातों के जवाब देता हूँ, मैं ऐसे ही नहीं आया, पूरी तैयारी के साथ आया, लेकिन आपने तो मुझे एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ संबंध संबंध कर दिया, तो मैं अब इस विषय पे कैसे बोलूँ, कैसे चर्चा करूँ?
आप अपनी बात को रखिए।
नहीं तो मैं तो एक इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट हूँ, तो इसलिए मैं अब आपकी डिबेट में आगे हिस्सा नहीं ले सकता, ये मजबूरी है मेरी, मेरे को जाना पड़ेगा।
पॉलिटिकल एनालिस्ट है, बोलिए बोलिए बोलिए। जी जी पर आप अपनी बात तो रख सकते हैं।
नहीं, मैं अपनी बात अब कैसे रखूं? आपने शुरू में बोल दिया कि भाई ये कांग्रेस का समर्थक है, मैं तो हूं नहीं, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं।
पर आप अपनी बात तो रखिए,
नहीं, मैं रखता, ऐसी बात नहीं है, मैं बताता देश को कि किस प्रकार से नहीं, किसी किस प्रकार से कांग्रेस पार्टी ने संतों का सम्मान किया है, कैसे 71 में रामानंद शास्त्री जी को बिजनौर से लोकसभा में इंदिरा जी ने पहुंचाया, कैसे ब्रह्मानंद जी को हमीरपुर से एमपी बनाया, किस प्रकार से संतों के लिए क्या नहीं किया कांग्रेस पार्टी ने।
माइक तो लगाइए, बात बात तो रखिए। फिर आचार्य जी क्यों कह रहे हैं?
नहीं तो अब, लेकिन अब ये होता, अब फिर किसी दिन मिलेंगे तो फिर बताएंगे। अब ऐसे नहीं होता है ना सर, कह के आप किसी चीज के लिए बुलाओ और फिर आप दूसरी पॉलिटिकल पार्टी से।
चलिए आपका है आ, लेकिन अब मैं रुख करता हूं, मेरे साथ आ, लारी साहब हैं, उनका रुख करता हूं, तारिक अहमद लारी। तारिक अहमद लारी, मैं आपका रुख करता हूं। तारिक अहमद लारी, क्या आपको लगता है ये आ, स्वामी प्रसाद मौर्य को आपने प्लानिंग के तहत आ, पार्टी में भेज रखा है और आप उसी के हिसाब से काम कर रहे हैं? माता लक्ष्मी के कितने हाथ होते हैं, वो कैसे पैदा हुई, क्या आपको लगता नहीं है ये वाकई हेट स्पीच है?
देखिए, एक बात मैं कहना चाहूंगा, हेट स्पीच तब होती जब तारिक अहमद लारी कोई कमेंट करता। अभी सुनते रहिएगा मेरी बात, बीच में ना कहिएगा।
जी।
दूसरी बात, जैसे हम लोग के लिए बीजेपी बोलती, वैसे ही सुधांशु जी ने आज बोल दिया कि ये हिंदू नहीं है। अब ये तय करेंगे कि पिछड़ा वर्ग हिंदू है कि नहीं है, क्योंकि इनको ये मालूम है क्योंकि ये ब्राह्मण है तो बात दूसरे तो हिंदू है ही नहीं, पिछड़ा वर्ग तो हिंदू है ही नहीं, चार ही वर्ण आते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, तो चौथा वर्ण तो बनना चलो इनके हिसाब से हिंदू नहीं है। ये बिल्कुल ठीक कहा इन्होंने। आज आज जितने पिछड़े वर्ग के हैं, जितने शेड्यूल कास्ट हैं, सब सुन लें कि बाकायदा बीजेपी के राष्ट्र प्रवक्ता और सांसद सुधांशु त्रिवेदी जी ने चौथे वर्ण वर्ण व्यवस्था में चौथी जो पिलर है उसको कह दिया कि वो हिंदू नहीं है। जैसे हम लोग के लिए कहा जाता है कि हम लोग गद्दार हैं, हम लोग पाकिस्तान चले जाएं। दूसरी बात, वो हिंदू हैं कि नहीं है ये सुधांशु जी नहीं तय कर सकते। एक हिंदू ने क्या बयान दिया है आप उनसे पूछिए। और ये बात उन्होंने कही कि माता, अगर आप अपने घर की वाइफ को या बच्चियों को आप अच्छा ट्रीट करें तो वही लक्ष्मी स्वरूप, ये तो कहा जाता है कि घर की बीवी, घर की बेटी ही लक्ष्मी स्वरूपा होती है।
नहीं तो एक बात बताइए, आप अपने आप अपने घर आ, कोई अपने अपने सब अपने घर में अपनी अपने परिवार की बच्चियों को, वाइफ को, माओ को अच्छे से ट्रीट करें, लेकिन उसका माता लक्ष्मी से क्या लेना देना है? माता लक्ष्मी आठ हाथ के साथ कैसे पैदा हुई, ये क्यों आप वो माता लक्ष्मी का अपमान क्यों करेंगे?
जनाब।
मेरा सवाल ये है। क्या किसी और।